Subscribe कीजिए Mobile Technical Guru चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक करें हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, Mobile Technical Guru में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही कमाल का है और आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किसी भी फ़ोन में pin lock, security lock, pattern lock डालकर भूल गए हैं तो उसे कैसे हटाएंगे बिना किसी कंप्यूटर के। इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप भी pin lock, pattern lock, security lock तोड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना होगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में नाइस वीडियो टाइप कर दीजिए। हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर जहां भी आपका अकाउंट है वहां पे शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों को इसके बारे में पता चल सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepmauryak। चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों, किसी भी Mobile का Pin लॉक, सिक्योरिटी लॉक या Pattern लॉक हटाने के लिए आपको Mobile को ऑफ करना पड़ेगा। दोस्तों, इसमें बैटरी निकालने की कोई सुविधा नहीं है। ये ओप्पो का Mobile है, यहाँ पे देख सकते हैं Pin लॉक पड़ा हुआ है, ठीक है। इसे आपको क्या करना है, यदि इस टाइप के आपके पास Mobile है तो इसे क्या करिएगा, आप ऐसे पावर ऑफ बटन को देर तक दबाएंगे तो यहाँ पे आपको पावर ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से ऐसे ड्रॉ करके आप Mobile को ऑफ कर लीजिएगा। दोस्तों, ये चीज़ बहुत कम लोगों को पता होता है, वो अपने Mobile को ऑफ नहीं कर पाते हैं। जब Mobile आपका ऑफ हो जाएगा तो इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं पावर ऑन बटन और प्लस बटन और माइनस बटन, ये तीन ही बटन यहाँ पे दिए गए हैं। तो आपको इसी दो बटन से आपको यूज करना है, माइनस और पावर ऑन बटन, ठीक है। कैसे यूज करना है यहाँ पे देख सकते हैं, पहले पावर बटन को दबाएंगे, फिर तुरंत माइनस बटन को ऐसे दबाएंगे, ठीक है। जैसे दबाएंगे तो आपको क्या करना है, पावर बटन को छोड़ देना, माइनस बटन को ऐसे कुछ देर तक दबाना, फिर इसे भी छोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ऐसे आपको दबाना है, ठीक है। जब आप इस तरीके से माइनस और पावर बटन को दबाएंगे तो कुछ इस टाइप का आपके स्क्रीन पे विंडो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे अपना जो भाषा है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, इंग्लिश है तो इंग्लिश पे सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। जब इस पे इंग्लिश पे क्लिक करेंगे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वाइप डाटा पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे वाइप डाटा पे क्लिक करेंगे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके स्क्रीन में आ जाएगा। हो सकता है कि आपके Mobile फ़ोन में प्लस वाले से और पावर बटन से ये ऑप्शन आए। हो सकता है कि आपके Mobile फ़ोन में कुछ अलग टाइप का लुक आए तो अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। जहाँ भी आपका वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट है उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। किसी किसी में wipe data delete all user user data देता है तो आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, वाइप डाटा पे क्लिक कर देना, ठीक है, और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे वाइप सक्सेसफुल बता दिया। अब यहाँ पे क्या करना, ओके कर देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रीबूट पे आपको क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यही आपको करना है। दोबारा से Mobile आपका रीस्टार्ट हो जाएगा, यानी बंद होकर के दोबारा से चालू हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा सा जब पहली बार Mobile को रीसेट करेंगे तो थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन रैम जिसके में ज़्यादा रहेगा, जिस फ़ोन में ज़्यादा रहेगा, वो Mobile जल्दी से ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे जो भी हमारा Pin लॉक था वो हट चुका है। यदि Pattern लॉक है तो उसे भी आप ये माइनस या प्लस का इस्तेमाल करके अपने Mobile फ़ोन को Unlock कर सकते हैं, हार्ड रीसेट कर सकते हैं, Mobile को फॉर्मेट कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और यदि हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को आप Subscribe कर लीजिए, ताकि जब भी कोई इस टाइप का वीडियो आपके लिए बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपके Mobile पे सबसे पहले जाए। तो दोस्तों मिलते हैं कुछ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।